So welcome back to my channel, आज इस वीड़े में बात करने वाला हूँ, अली बाबा चालिस चोर की जो कहानी चल रही है, अली बाबा सीरीज के नाम पे, सब टीवी पे, उसी के बारे में So इस अफते कहानी में क्या प्रोग्रेस हुआ है, इस अफते कहानी में प्रोग्रेस ये हुआ है, कि अली बाबा और मरियम जो है, मिल चुके हैं, अली बाबा अपने फात्मा के लिए सब कुछ कर तो रहे हैं, लेकिन उनके प्यार के मामले में जो किस्मत लिखी गई है, वो अपने आप मुर्तवेजारी है मरियम के तरब, मरियम अपने पूरी कोशिश कर रही है कि खुद की जान बचा ले अपने पास का तलिस्मान बचा ले लेकिन वह तलिस्मान भी उसके खाला जाता है। और इधर जो सिमसिम है, सिमसिम अपने 40 चोरों को जो है आजाद करके भेज देती है काबूल में, जहां पर जा करके उनको लाना होता है वो तलिसमान, जिसमें आटकीवी है इबलिस की जान, राइमिंग हो गया या, लेकिन 40 चोर जब पहुंचते है काबूल की गलियों में, तो वहाँ पर उनको नहीं मिलता वो तलिसमान, जैसे कि लास्ट टैम मैंने आपको बताया था कि जब अली बाबा की जो फादर थे, वो जब इबलिस को मार रहे थे, उसको कैयाद कर रहे थे, उस वक में जो तलिसमान उनके हाथ लगा था, उस तलिसमान को दो हिस्सों में बाट दिया गया था, और वो बाइड डिफॉल्ट जो है, एक हिस्सा अली बाबा के पास चला जाता है, दूसरा हिस्सा जो है मर्यम के पास, यानि काबुल की शहजादी के पास में, और वो शहजादी जो है गली भटक रही थी, लेकिन अभी हाथ लग चुकी है अली बाब आगे दिखाया जाता है कि दौनों वहाँ से भाग निकलते हैं, और देखा जाए तो दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा ही कॉमेडी दिखाया जा रहा है, इक तरह से उस जोड़ी की तरह उनको पेश किया जा रहा है, जो कि आपस में पहले बहुत लटते हैं, आपस मे कहीं से भी यह जमीन फट जाया और 40 जोर इसमें समा जाया और बिल्कुल वैसे ही होता है पिर भी इन दोनों को पता ही नहीं चलता कि इन दोनों के वैसे यह कांड हुआ है कहानी आगे बढ़ते जा रही है इधर सद्दाम जो है यानि शेजादी का जो मामा है वो अपने आप में लगी वी है और सिफ इस चीज का इंतजार कर रही है कि कभ इबली स्मीन से जागे और पूरी दुनिया में तबाही मचा दे ठीक है इन सारे कांड के बाद में सिमसिन के चालिस चोर है वो काबुल गये और वो नायाब भी लेकर कि आए यानि वो लॉकेट का वो हिस्सा का वो हिस्सा जब ला करके दिये तो पता चलता है यह सिर्फ एक हिस्सा है दूसरा हिस्सा किसके पास है यह तो नहीं पता अब इस टुपड़े के बारे में पहले से पता था कि यह किसके पास में है यह नहीं पता है अभी सिमसिन ने यही हुकम दिया है कि जाओ जाकर के का यह था अब तक कहानी आप को आप पून सा हिस्सा जादा अच्छा लग रहा है लव स्टोरीे जादा अच्छा लग रहा है या फिर चालिस पारोक्षा की निकल जाओ, आपका क्या कहना है इस बारे में, कमेंट सेक्शन पर जाकर के जरूर बताएं, यहां तक वीडियो देखने के लिए तहर दिल से धन्यवाद, मिलूंगा नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्त रहो, मस्त रहो, जवर्दास्त रहो